कुदुरत के रहस्य को आज तक ना कोई समझ पाया है और ना ही शायत कभी समझ पाएगा प्रकृती ने हमारे पुथवी को बेशुमार खुबसुरत और रोमान्चक चीजे प्रदान की है जो दुनिया भर में हमें देखने को मिलती है उन्ही में से एक है कैनो क्रिस्टल्स नदी वेसे तो दुनिया में बहुत सी खुबसूरत नदिया है लिखिन एक ऐसी नदी है जो मोसम के साथ साथ अपना रंग बदल दी है इस नदी का नाम है कैनो क्रिस्टल्स Keynote Crystals नदी दक्षिनी अम्रिका महादिब के कोलंभिया के सरान्या दीला मेकरेना इलाकर में बेहती है ये नदी आगे जाकर ग्वाया बेरो नाम की बड़ी नदी से मिल जाती है केनो क्रिस्टल्स नदी का रंग कभी बीला तो कभी हरा, कभी लाल और कभी नीला तो कभी काला हो जाता है इसलिए इसे river of five colors भी कहा जाता है इस नदी को liquid rainbow के नाम से भी जाना जाता है ये नदी प्रकृती की एक अनुठी कला है, जो हर किसी को आश्चेर चकित कर देती है केनो क्रिस्टल्स नदी के लबाई करीब 100 km है, वही इसकी चोड़ाई करीब 20 मिटर है कुछ लोग नदी को देखकर ये सोचते है कि नदी का रंग किसी शेवाल या काई के कारण बदल जाता है परन्तु ऐसा नहीं है दरसल इस गैनो क्रिस्टल्स नदी में मेका रेनिया कलेवी गेरा नाम का एक पोथा है जिसके कारण इसका रंग बदलता रहता है इस पोथे को अगर निश्चीत जल या निश्चीत सूरज की रोश्टी मिलती रहे तो इसका रंग हलका या फिर गेहरा लाल होता है ज्यादा तर दिनों में इस नदी का रंग हलका या गेहरा गुलाबी और हलका या गेहरा लाल होता है कभी-कभी इसका रंग निला, पिला, नारंगी और हरा भी हो जाता है कैनो क्रिस्टल्स नदी के रंग बदलने की ये प्रक्रिया जून से लेकर नवेंबर के बीच कुछ सब्ता में दिखती है प्रक्रिती का ये खुबसूरत नजारा बहुत ही अद्बूत होता है एतियासिक रूप से इस नदी को विश्व की सबसे खुबसूरत नदी भी कहा जाता है नेशनल जियोग्राफिक के अनुसार ये नदी गार्डन ओफ एडन यानी देवताओ की नगरी में स्थीत है यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग गुमने आते है यहाँ गुमने आने वाले ज़्यादातर लोग पास ही के टाउन ला मेकरेना और ट्रेक शेहर के नेशनल पार्क से होते हुए यहाँ पहुंचते है प्रकृति की इस खुबसूरती के बरकरार रखने के लिए यहाँ कुछ नियम भी बनाए गए है जैसे एक गुरूप में साथ से ज़्यादा लोग यहाँ नहीं जा सकते और एक ही दिन में दोसों से ज़्यादा लोगों का इस शेतरक में जाने की अनुमती नहीं है आप क्या सोचते हैं इस नदी के बारे में और आपको यह नदी कितनी खुबसूरत लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू सो मच